Package install keep stopping problem. जब भी आप अपने फाइल मैनेजर के अंदर जाते हैं, कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं या फिर क्रोम पे जाते हैं, डाउनलोड की गई एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं, तो इस तरह की एक प्रॉब्लम आती है जिसमें लिखा रहता है package installer keep stopping problem. तो आखिरकार इस प्रॉब्लम को क्या आप ठीक कर सकते हैं, आइए इसके बारे में जानते हैं। कई बार होता क्या है कि आपके फ़ोन में जो एप्लीकेशन चल रही होती हैं उनमें ही इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है। और देखिए यहाँ पर ये फाइल मैनेजर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की कोशिश करी हमने तो इस तरह की प्रॉब्लम आ रही थी। फिलहाल हमने इसको ठीक किया है, जिसमें मैंने स्क्रीनशॉट लेके रखा ताकि मैं आप लोगों को इसके बारे में समझा पाऊँ, क्योंकि यहाँ पर पहले मुझे जानना था कि आखिरकार इसका solution जो है क्या होने वाला है। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी सारी एप्लीकेशन पड़ी हुई हैं, जिनमें से यहाँ पर हम किसी भी एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो होगा क्या कि वो एप्लीकेशन इंस्टॉल ही नहीं होगी, जो हमारे सामने तरह तरह की प्रॉब्लम आएंगी। ठीक है, तो अभी क्या हो रहा है, यहाँ पर इस एप्लीकेशन को हम इंस्टॉल करेंगे तो सबसे पहले हमें परमिशन मांगेगी, तो आपको परमिशन जो है इंस्टॉल कर देनी है। और परमिशन डालने के बाद यहाँ पर देखिए जब आप इनको इंस्टॉल करेंगे तो ये आपके सामने कुछ ना कुछ प्रॉब्लम करेंगी। अभी देखिए ऐप नॉट इंस्टॉल्ड की प्रॉब्लम आ रही है, तो आखिरकार ये क्यों आती है, आइए इनके बारे में भी हम जानते हैं। तो ये प्रॉब्लम जब आती हैं, जब आप यहाँ पर किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने की कोशिश कर रहे हैं, हो सकता है कि आपका जो फ़ोन है उस वर्जन को सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो आपको करना क्या चाहिए, आपको करना यही है कि आपको सबसे पहले जो आपकी एप्लीकेशन है उन एप्लीकेशनों को करें डिलीट। डिलीट करने के बाद आपको नेक्स्ट काम क्या करना है, आइए उसके बारे में भी जानते हैं। सबसे पहले आप क्रोम पे आइए और सर्च करिए अपनी एप्लीकेशन का नाम और उसको दोबारा से नए वर्जन के साथ में इंस्टॉल करिए। और दोबारा से जाइए अपने डाउनलोड के ऑप्शन में और यहाँ पर जो भी आपकी चॉइस है, जो भी आपकी एप्लीकेशन है, उस एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करिए और आप उस एप्लीकेशन को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आती है तो आपके पास एक तरीका बचता है जिसे आप फॉलो ज़रूर करिएगा। आप आइए फाइल मैनेजर के अंदर और यहाँ पर आप आइए फाइल के अंदर। फाइल के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पर नए ऑप्शन मिलेंगे जिसमें आपको सर्च करना है यहाँ पर A P S apps search करना है। और यहाँ पर अगर ऐप्स के नाम से आपको यहाँ पर कोई भी ऐसा फोल्डर मिलता है जिसमें आपकी फालतू के वायरस पड़े हुए हैं, इनको आपको डिलीट करना है। अगर आप उनको डिलीट कर देते हैं तो आपकी जो प्रॉब्लम है ठीक होती हुई आपको दिखाई देगी। या फिर एक सेटिंग और फॉलो करिए आप, अगर आपकी ये प्रॉब्लम भी ठीक ना होती है तो आप मोबाइल की सेटिंग में आइए और उसके बाद ऐप्स में आइए। ऐप्स में आने के बाद यहाँ पर आपको आना है ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्रोम के ऊपर क्लिक करके जो होता है इसका क्लियर डाटा वो आपको कर देना है। जैसे आप क्लियर डाटा कर देंगे तो इसका पूरा एक नया रिफ्रेश पेज होगा और वो आपका जो है फ़ोन वर्क करता हुआ दिखाई देगा। जो एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करना चाह रहे हैं वो एप्लीकेशन आपकी इंस्टॉल हो जाएगी। तो चलिए दोस्त, मिलते हैं नई वीडियो में। राधे राधे। किसी भी प्रकार की दिक्कत हो तो आप हमें इंस्टाग्राम के ऊपर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, जिनका नाम है इन्फो टाइटल।